Subscribe now and press the bell icon.
दस मिनट का यह वीडियो है दोस्तों, और इस दस मिनट में आपको पच्चीस प्रश्न पच्चीस प्रश्न है। क्या इस पच्चीस प्रश्न में दोस्तों आप बीस प्रश्न बीस प्रश्न का सही सही जवाब दे सकते हैं? बहुत ही आसान प्रश्न होगा दोस्तों। क्या आप अगर जीके जीएस की तैयारी करना चाहते हैं तो। नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है। तो चलिए प्रश्न की ओर। प्रश्न है, पंचवर्षीय योजना का विचार किस देश से लिया गया है? इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में क्या होगा? तो इस प्रश्न का उत्तर रहेगा दोस्तों रहेगा दोस्तों रूस। रूस से पंचवर्षीय विचार का योजना लिया गया है। प्रश्न है दोस्तों, गौतम बुद्ध के पत्नी का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के पत्नी का नाम क्या था? ऑप्शन दिया हुआ दोस्तों तीस, बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाए दोस्तों आप ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, यशोधरा, यशोधरा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों स्क्रीन पर, प्रार्थना समाज की स्थापना कहाँ हुई थी? प्रार्थना समाज की स्थापना कहाँ हुई थी? बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया दोस्तों आप, आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, मुंबई में प्रार्थना समाज की स्थापना कहाँ हुआ था? मुंबई में, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों, आर्यभट्ट किस शासक के दरबार में रहते थे? आर्यभट्ट किस शासक के दरबार में रहते थे? Option A Samudragupta, option B Chandragupta प्रथम, option C Skandagupta, option D Chandragupta द्वितीय। तो चलिए दोस्तों बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में क्या होगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया दोस्तों आपका सी डी बिल्कुल सही है, चंद्रगुप्त द्वितीय। आर्यभट्ट किसके शासनकाल में रहते थे दोस्तों? चंद्रगुप्त द्वितीय, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों, शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है? शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है? ऑप्शन दिया हुआ है स्क्रीन पर, बताइए कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया दोस्तों ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, यकृत। तो शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है? यकृत में होता है दोस्तों, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों आप, उगते सूर्य का देश किस देश को कहा जाता है? उगते सूर्य का देश किस देश को कहा जाता है? ऑप्शन ए भारत को, ऑप्शन बी इंग्लैंड को, ऑप्शन सी फ्रांस को, ऑप्शन डी जापान को। तो चलिए दोस्तों बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया दोस्तों आपका ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, जापान में। उगते देश, उगते सूर्य का देश कहा जाता है जापान को, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों, बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? बांग्लादेश की मुद्रा क्या है?
ऑप्शन है स्क्रीन पर, बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया दोस्तों ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, ढाका। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? ढाका। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, देख रहे हैं स्क्रीन पर, बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। प्रश्न है दोस्तों, इंडिया हाउस कहाँ स्थित है? इंडिया हाउस कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो गया आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, इंडिया हाउस कहाँ है? लंदन में। इंडिया हाउस लंदन में है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों, हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व मौजूद होता है? हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व मौजूद होता है? इस प्रश्न का उत्तर बताइए दोस्तों क्या होगा कमेंट बॉक्स में। तो इस प्रश्न का हो गया उत्तर दोस्तों लोहा। हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? लोहा पाया जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देख रहे हैं दोस्तों, रक्त का रंग लाल किसके कारण होता है? रक्त का लाल रंग किसके कारण होता है? ऑप्शन स्क्रीन पर है दोस्तों, बताइए किसके कारण होता है रक्त का रंग लाल? तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है दोस्तों, हीमोग्लोबिन के कारण लाल रक्त होता है। चलिए, नीति आयोग का गठन कब हुआ था? नीति आयोग का गठन कब हुआ है? बताइए दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से, बहुत ही आसान प्रश्न है। नीति आयोग का गठन कब हुआ है? तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, 1 जनवरी 2015 को। नीति आयोग का गठन कब हुआ? 1 जनवरी 2015 को। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, बिल्कुल सही सोचे थे आप, प्रधानमंत्री। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों देख रहे हैं स्क्रीन पर, बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? इस प्रश्न का उत्तर बताइए कमेंट बॉक्स में। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर देख रहे हैं, बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। प्रति व्यक्ति आय मामले में अग्रणी देश कौन है? प्रति व्यक्ति आय मामले में अग्रणी देश कौन है?
तो इस प्रश्न का उत्तर दोस्तों ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, जापान। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर देख रहे हैं, बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। वित्तीय वर्ष की अवधि क्या होती है? वित्तीय वर्ष की अवधि क्या होती है? तो दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च। वित्तीय अवधि क्या होती है? एक अप्रैल से इकतीस मार्च। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर देख रहे हैं, बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से क्या होगा। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से क्या होगा। तो नीति आयोग का अध्यक्ष होता है दोस्तों प्रधानमंत्री। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। तो चलिए दोस्तों आज यहीं तक। प्रश्न है, वित्त आयोग का गठन कौन करता है? इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताइए क्या होगा। तो वित्त आयोग का गठन करता है वह है दोस्तों राष्ट्रपति। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। तो वित्त आयोग का गठन कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। तो प्रश्न, वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? बताइए दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में क्या होगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, के सी नियोगी, के सी नियोगी। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। तो प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर देख रहे हैं, बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में क्या होगा। वित्त आयोग का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? वित्त आयोग का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में क्या होगा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, पाँच वर्ष के लिए। वित्त आयोग का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष का। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर देख रहे हैं, बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में क्या होगा। वित्त आयोग में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? वित्त आयोग में कुल सदस्यों की संख्या कितनी होती है? बताइए कमेंट में इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, पाँच सदस्य होते हैं। वित्त आयोग में कुल कितने सदस्य होते हैं? पाँच सदस्य होते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। अब तक कुल कितने वित्त आयोग का गठन हो चुका है? अब तक कुल कितने वित्त आयोग का गठन हो चुका है? बताइए दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में क्या होगा जल्दी से। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, चौदह। तो अब तक कुल कितने वित्त आयोग का गठन हो चुका है? चौदह गठन हो चुका है वित्त आयोग का कुल। तो चलिए अगले प्रश्न की, चौदहवें वित्त आयोग का गठन कब हुआ था? बताइए दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से क्या होगा। चौदहवें वित्त आयोग का गठन कब हुआ था? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, दो हजार बारह, दो हजार बारह ईस्वी में। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर।
प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर बताइए, इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में क्या होगा? चौदहवें वित्त आयोग की सिफारिशों की अवधि क्या है? जल्दी से। तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, 2015 से 2020। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दोस्तों, चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी बिल्कुल सही है, Y V Reddy. Y V Reddy चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। नीति आयोग का गठन कब हुआ था? नीति आयोग का गठन कब हुआ है? बताइए दोस्तों इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से, बहुत ही आसान प्रश्न है। नीति आयोग का गठन कब हुआ है? तो इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन डी बिल्कुल सही है, एक जनवरी 2015 को। नीति आयोग का गठन कब हुआ? एक जनवरी 2015 को। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है, नीति आयोग कैसी संस्था है? नीति आयोग कैसी संस्था है? बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से क्या होगा? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, परामर्श दर्शित एवं गैर संवैधानिक। प्रश्न दोस्तों स्क्रीन पर देख रहा था, इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से क्या होगा? नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? बताइए इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जल्दी से क्या होगा? तो नीति आयोग का अध्यक्ष होता है दोस्तों प्रधानमंत्री, ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। तो चलिए दोस्तों आज यहीं तक, और आप कितना दोस्तों सही सोचे और सही जान रहे थे कमेंट बॉक्स में जरूर उत्तर दें। तो चलिए दोस्तों आज यहीं तक रहने देते हैं। तो आपका कितना सही हुआ कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ दोस्तों। अगर आपको अच्छा लगा तो दोस्तों हमें शेयर करें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी दबा दीजिए ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले पहुंचे आपके पास। तो चलिए दोस्तों इसी तरह से मेहनत करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।